हेलो एब्रिवन, आयाम बिंदुतिवारी, वेलकम टुमाइ यूटूब चैनल आज का सैग्मेंट बहुत ही यूनिक, बहुत ही खास, बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि भाई जब अपने हाथों से बनाकर कुछ खाया जाता है और कुछ पिया जाता है तो उसका आनंद ही अलग होता है बिलकुल सही बात है, तो आज मैं आप लोगों को इस सैग्मेंट में पिछली इंपेर्ड जो गल्स हैं वो कैसे किचन के काम को करेंगी जानी भी खाना तभी तो बना पाएंगी, चाय तो तभी तो बना पाएंगी पीने के लिए जब उन्हें चीनी, चाय पत्ती, मसालों का घ्यान होगा मसाले किस तरह के होते हैं, कैसे होते हैं, उसकी स्मेल कैसे होती है और इसमेल की द्वारा इसको हम कैसे पहचान सकते हैं तो चलिए भाई आप लोग ready है ना सीखने के लिए अगर आप लोग ready है तो फिर हम लोग यहाँ भाई आप बताईए तभी हम सुरू करेंगे या दरवाईज हम नहीं करेंगे अच्छा भाई आप लोग ready है आपका जवाब मिल गया तो चलिए आप सीखने के लिए ततपर हैं तो चलिए हम लोग सीखते हैं आज किस तरह से मसालों की पहचान की जाएगी भाई मसालों की पहचान कर लेंगी तो आप स्वादिष्ट बेंजन बना सकती हैं आप बिभिन प्रकार की vegetables दाले बना सकती हैं क्योंकि बिना मसाले नमक के तो कोई भी सामान बनाना संभा भी नहीं है impossible तो चलिए फिर जानते हैं देखिए हमारे main जो मसाले हैं उनके बारे में ही हम बात करेंगे भई यह वास सही है हमारी side नहीं है लेकिन हमारे पास other sense तो है ना हम उसके थुरू हम मसालों की पहचान करेंगे जैसे हमारी जो touch sense है उसके थुरू हम मसालों की पहचान करेंगे यहाँ पर हमारे मसाले हैं जो मेन सबजी में यूज करते हैं वो है जीरा, अजवायन, मेथी, हल्दी, पौडर, धन्या पौडर, काली मिर्च, नमक, ये सब हमारे मेन मसाले हैं, गरम मसाला, जो कि हम मुख्यता सबजी में प्रियोग करते हैं, बेजेटिवल्स बनाते समय, अब रही बात इन सब मसालों की पहचान आप कैसे करेंगे, तो देखे, आप किसी भी साइटेट कल्स की मदस से, भई, आप देखे, एक बार तो आपको सीखने के लिए किसी न किसी की हेल्प त आपकी सिश्टर है, आप उसकी हेल्प ले सकते हैं, अगर कोई नहीं है, तो अपने आसपास के लोगों की आप हेल्प ले सकते हो, तो एक साइटेट गैड के द्वारा आप लोग मसालों को छोकर इस परसिय सकती के द्वारा पहचान कर सकते हो, अब देखे, हाथ में आप लोगे काली मिर्च, भी छोटा छोटा गूल गूल होता है, थोड़ा सा खुर्दूरा चुने में लगता है, तो आप पहचान कर लेंगे, जीरा छोटा छोटा होता है, थोड़ा सा आप उसको टेच करके, बिल्कुल पॉइंट जैसा अजवायन होता है, खड़ी धनिया भूल थोड़ी सी होती है, तो राई आपकी विल्कुल महीन-महीन छोटी सी होती है, हाँ से टेच करेंगे, तो आपको पता चलेगा, देन नमग और गरम मसाले के स्मेल से आप पता कर सकते हैं, बहुत देच खुसवाते हैं, महा का आती है, तो इस तरीके से आप मसालों के पहचान कर सकते हैं अब भाई आपको चाय बनानी है तो चाय पत्ती चीनी की भी पहचान करनी होगी तो आप चाय पत्ती का जब डिबा जिस डिबे में आप रखते हैं उसको खोलते हैं तो अलग तरीके की स्मयल आती है और चीनी भाई छूने से ही पता चल जाएगा आपको क कि क्योंकि अगर आप चीनी को टेच करते हैं तो वो अलग से ही पता चलता उसके कर्ण छोटे-छोटे होते हैं अगर हाथ में टेच हो जाता थोड़ा सा लिसली सा हाथ लगता है तो इस तरीके से आप बिल्कुल पता कर सकते हैं अब चाया बनाने के लिए अद्रक का भी होता आद्रक भी आप आसानों पहचान कर सकते हैं हम इलाई's ची डालते हैं इरियाक के बारे में लोंग इन सारी चीछों को हम पहचान से अपने touch sense के द्वारा कर सकते हैं और first time जब आप इसकी पहचान करेंगे तो आपको किसी न किसी की help, sighted guide की लेनी ही पड़ेगी और इसका और भी तरीका है माल लिजे आपने पहचान कर लिया ठीक है? अब आप छोटे-छोटे एक size की डिब्बे बना लिजे उसमें काली में उर्च रखे, अजवाइन, नमग, गरम, मसाला सब अलग-अलग डिब्बे में रखती जे हल्दी पॉडर, धनिया पॉडर, खड़ी धनिया सब अलग-अलग डिब्बे में सीरियल वाइस से आप जब रख लेंगे अब आप क्या करेंगे यहाँ पर? बेल-स लेंगे, श्टाइलेस लेंगे और काली मिर्च लिखकर उसको जो हमारी सैटेट गाइड है, वो कटिंग कर देगी और टेप से उस डिब्बे पे चिपका देगी इसी तरीके से हर डिपे में हल्दी पॉडर पे हल्दी धनिया पॉडर पे धनिया गरम मसाले पे गरम मसाले नमक डिपे पे नमक इसी तरीके स्चाय पती चीनी हर डिपे पे एक सिलिप लगा देगी टेप के माध्यम से ब्रेल में लिखा हुआ आप उसको लिख कर देंगे वो लगा देगी सब अब ये पर्मानेंट कभी खराब ही नहीं होगा ये सीट आपको अगर नहीं मिलती है क्योंकि देखिए जो ब्रेल पेपर आता है मोटा होता है वो खराब होने का डर हो सकता डॉट मिट जाए लेकिन ये वाला काफी टिकाओ होगा काफी टाइम तक चलेगा और आपका खराब भी नहीं होगा तो आप इस सीट का प्रियोग कर सकते हैं या जो इस्टिक फाइल जासी आती है प्लास्टिक वाली मोटी वाली सीट आप उसका भी प्रियोग कर सकते हैं उस पे भी आसानी से लिख जाता है ब्रेल में आप उसको भी कटिंग करके लगवा सकते हैं एक तो आपका ये माध्यम हो गया और इसके त्वारा आप आसानी से आप मसालों की पहचान कर सकते हैं क्योंकि देखें आप इसके लिए बहुत सारे devices भी आ रही हैं आप उसके दुरू भी पहचान कर सकते हैं बट manual जो आपका work होता है ना वो काफी अच्छा होता है और माल लेजे device कभी नहीं भी काम करता है तो आप आसानी से आप अपने touch sense और जो आपका manual work आपने braille से लिखकर चिपका रखा है उसको आप अपने finger से पढ़ लेंगे और आप मसाले निकाल कर जिस मसाले और जैसे सबजी बनानी है उसके recording आप यूज कर लेंगे और बना लेंगे तो ये आपके लिए काफी अच्छा होगा और आपको device के बार में भी बताते हैं एक sonic labor आता है ठीक है अब उसमें एक pain जैसा होता है और एक label होता है sticker type का जो कि पहले अब sonic labor के बारे में आपको बताते हैं pain के आकार का होता है इसमें जैसे pain में point होता है नीचे वेसे इसमें भी point होता है और इसको on off करने का system होता है और label आप डिब्बे पर लगाएंगे और on करके उसमे point रख कर record कर देंगे ये काली मिर्चeka डिब्बा है ये फिर दूसरे पर sticker लगाएंगे और इसको on करके अपना पॉइंट रखकर इसको record कर देंगे ये अजवाइन का डिबा है इसी तरीके से हर डिबे में जिसमें चीनी है चापती है और काली मिर्च गरम मसाला नमक हर डिबे पर आप इस तरीके से कर देंगे label लगा कर और इस points को on करके device से तो जब भी आपको जरूरत होगी और इसको आप लगाएंगे उस डिबे पर on कर देंगे तो आपको बताएंगे काली मिर्च का डिब Character है फिर आप अजवाइन वाले पर लगाएंगे तो अजवाइन का बताएगा नमक पर लगाएंगे नमक बताएगा इस तरीके से आपको मसाले ढूलने में कोई परेशानी नहीं होगी, चाय पत्ती चीनी ढूलने में कोई परेशानी नहीं होगी, आप असानी से और इसको ये डिवाइस कोई बड़ा भी नहीं होता, आप इसको रख सकते हैं आसानी से, आप असानी से कैरी कर सकते हैं, तो आपको प्रॉब् मैंगी बहुत फैबरेट होती है मैंगी में भी आप हलका सा गरम मसाला डाल सकते हैं नमक डालना ही होता है तो इन सब की पहचान आप मैनुवल वे में भी कर सकते हैं डिवाइस के थूरू भी कर सकते हैं कई वार होता है आप डिवाइस कहीं रख दिये आपको नहीं मिल रहा ह या device नहीं काम कर रहा है तो उस condition में आपका सबसी अच्छी बात है जो आपका manual work है वो ही काम देगा और कुछ time में जब आप काम करने लगते हैं आपके touch sense इतनी strong हो जाती है कि आप मसालों को उसके smell से उसके touch करने पर और आप पहचान जाएंगे तो बस आज के लिए इतना ही next segment में new topic के साथ हम आपसे मिलते हैं और भाई स्वादिष्ट वेंजन बनाना तो हमको जरूर बुलाना खिलाने के लिए और I hope आप लोग आसानी से बना सकते हैं और sure आप कोसिस करिएगा इस वीडियो को उन तक जरूर पहुचाईए जिसको इसकी नीड है और इंटरनेट की सेवा से बन्चित है आप watching my video, thank you so much, bye bye